नमस्कार दोस्तों, welcome to your channel learn invest and earn. मैं हूं आपका दोस्त अमित और आज हम डिस्कस करेंगे कि कल एक्सपायरी के दिन मार्केट किस तरह का मूवमेंट दे सकता है और आज के ट्रेडिंग सेशन के लिए जो हम लोगों ने कल एनालिसिस किया था ये आ, कितने हद तक सही साबित हुआ है और कितने लोगों को इसका बेनिफिट मिला है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे निफ्टी से। सो, निफ्टी में अगर हम लोग डेली चार्ट्स पे देखेंगे तो मैं कंटिन्यूअसली आपको एक चीज़ बना के दिखा रहा हूँ कि निफ्टी एक सपोर्ट के आसपास घूम रहा है। अगर मैं लॉन्ग टर्म में देखूंगा तो देखिए निफ्टी एक परफेक्ट ट्रेंड लाइन के पास सपोर्ट ले रहा है। वहीं अगर मैं एक शॉर्ट टर्म के पास जाऊँ तो शॉर्ट टर्म के पास निफ्टी ने एक ब्रेकडाउन दे दिया था, जो अगर मैं इस कैंडल से देखूं तो देखिए ये आ, कल के दिन निफ्टी ने सपोर्ट लिया था। थोड़ा सा जूम कर लेता हूं मैं। ये देखिए यहाँ से अगर मैं ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करता हूं तो यहाँ पर निफ्टी ने परफेक्ट सपोर्ट लिया था, यहाँ पर एक हैमर कैंडल फॉर्म हुई थी, लेकिन कल की जो कैंडल थी ये एक इनसाइड कैंडल थी निफ्टी BankNifty दोनों पर। मैंने कल के वीडियो में बहुत डिटेल एक्सप्लेन किया हुआ है, तो अगर आप लोगों ने अभी तक आ, कल का वीडियो नहीं देखा है तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा पहले आप जाके कल का वीडियो देखिए। नीचे ऊपर आई बटन पर एक लिंक फ्लैश होगी, वहां पर जाके आप देख सकते हैं। The reason मैं कह रहा हूं कल का वीडियो देखिए कि जिससे आपको ये समझ में आएगा कि एनालिसिस हम लोग किस तरह से करते हैं और हमने एक्चुअली कल कहा क्या था और आज मार्केट ने किस तरह से बिहेव किया है, तो ये आपके लिए थोड़ा ईजी हो जाएगा। तो देखिए शॉर्ट टर्म पर निफ्टी ने अपना सपोर्ट तोड़ दिया है, लेकिन लॉन्ग टर्म पर अगर मैं देखूं तो लॉन्ग टर्म पर नवंबर से लेकर अभी तो जो ट्रेंड लाइन बन रही है एग्जैक्ट इस लाइन पर आके निफ्टी ने सपोर्ट लिया है। लॉन्ग टर्म पे तो हमें ये दिख रहा है। अब देखिए अब अब यहां से आगे की चाल किस तरह हो सकती है। देखिए एक चीज आपको अभी सोचनी पड़ेगी यहाँ पर कि निफ्टी जो है वो पिछले चार दिन से बहुत ज्यादा गिर चुका है। थर्टीन फिफ्टीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के लेवल से लेके फिफ्टीन थाउजेंड थ्री फिफ्टी के लेवल से लेके ऑलमोस्ट निफ्टी ने चार दिन बड़े बड़े कैंडल्स फॉर्म किए हैं और निफ्टी यहां से फिफ्टीन थ्री हंड्रेड से लेके करीब करीब फोर्टीन सेवन हंड्रेड तक आ गया है। मतलब निफ्टी में करीब करीब सिक्स हंड्रेड पॉइंट्स प्लस की डाउनफॉल दिखा दी है, करेक्ट? सिक्स हंड्रेड पॉइंट का डाउनफॉल हो गया है। इसका मतलब अब जो भी सेलर यहाँ लेवल पे बैठे होंगे वो लोग डेफिनेटली कल एक्सपायरी है तो वो लोग एक्सपायरी के दिन अपना प्रॉफिट बुक करने जरूर आएंगे। देखिए ये तो हो गया साइकोलॉजिकल चीज, क्योंकि बाबा आप या हम या कोई भी अगर रहेगा, अगर हम लोग कंटिन्यूअसली पोजीशन को होल्ड कर रहे हैं और अगर आपको 600 पॉइंट्स की रैली मिल चुकी है चार दिन में, which is as good as मैं कहूँगा अगर पंद्रह हज़ार का निफ्टी है तो करीब करीब चार परसेंट के आसपास अगर आपको बेनिफिट हो गया है बस चार दिन के अंदर अंदर, तो डेफिनेटली आप और हम भी रहेंगे तो प्रॉफिट बुक करेंगे ही करेंगे। तो कल देखिए, कल एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज ये है कि निफ्टी में एक लॉन्ग टर्म पे मैं कहूँगा एक सपोर्ट के पास आ ही गया है, उसके साथ साथ चार्ट्स पर भी एक सपोर्ट नजर आ रहा है और वो सपोर्ट जो नजर आ रहा है वो नजर आ रहा है एग्जैक्टली इस लेवल के आसपास। तो यहाँ से लेके यहाँ तक, मतलब मैं आपको अगर ये ड्रॉ करके बताऊँ, थोड़ा इसको एक्सटेंड कर दूं तो ये प्रीवियस हाई भी टच कर लेगा ये। तो अभी क्या हो जाएगा कि ये जो लोज है ये लोज को टेस्ट करेगा, तो यहाँ से निफ्टी में जो सपोर्ट नीचे की तरफ बचा हुआ है वो ज्यादा नहीं है, वो करीब करीब सिर्फ 50 से 60 पॉइंट, मैं कहूंगा कि 14650 maximum, 14650, you can make a note of this, 14650 ये जो है ये निफ्टी में अभी एक काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट करके एक्ट करेगा। कल हमने कहा था कि 1450 एक निफ्टी के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, लेकिन अगर निफ्टी इस कैंडल के लो को ब्रेक करेगा तो डेफिनेटली हमें फोर्टीन सिक्स, फोर्टीन सेवन फिफ्टी आज ही नजर आ सकता है। एग्जैक्टली निफ्टी ने उसी तरह बिहेव किया है जिस तरह से हमने एनालिसिस किया था, उसी तरह से निफ्टी का बिहेवियर हुआ है आज के दिन में। अब कल देखिए इंपॉर्टेंट ये है कि 14,721 पे निफ्टी क्लोज हुआ है, 14,721। थोड़ा निफ्टी कल नीचे आएगा, हो सकता है 40-50 पॉइंट, लेकिन मुझे लगता है कि इस लेवल के नीचे निफ्टी को नहीं आना चाहिए। यहां से हो सकता है कि निफ्टी में एक अच्छा खासा कल बाउंस बैक आए और यहां से निफ्टी बाउंस करने की कोशिश करेगा, डेफिनेटली करेगा, इसके नीचे निफ्टी कल नहीं आएगा। अगर मैं शॉर्टर टाइम पीरियड पे देखूं, 15 मिनट्स में जाते हैं हम लोग, देखिए 15 मिनट्स के अगर आप चार्ट पे देखेंगे तो 15 मिनट्स के चार्ट पे आपको नजर आएगा कि ये जो जोन है, ये जोन हमने आ, कल भी डिस्कस किया था कि अगर ये अपने इस लो को ब्रेक, अगर ये अपने आ, ये वाले लो को ब्रेक करेगा तो डेफिनेटली यहाँ से नीचे आएगा। और हमने कहा था कि अगर निफ्टी फ्लैट खुलेगा तो फ्लैट खुलने के बाद निफ्टी धीरे धीरे करके नीचे आएगा। आज के दिन देखिए जहां पर निफ्टी खुला है उसने अपना हाई एक बार टच करने की कोशिश की है इस इस कैंडल पर। देखिए मैं यहाँ पर एक ये बना देता हूँ, हॉरिजॉन्टल लाइन बना देता हूँ, जिससे आपको समझने में थोड़ा आसानी हो जाएगी। तो देखिए ये निफ्टी का हाई था आज का, और इस हाई को निफ्टी ने बस एक बार टच करने की कोशिश की है, यहाँ पर फेल हो गया है और उसके बाद ये कंफर्म हो गया था कि निफ्टी में आज ऊपर का मूवमेंट नहीं आएगा। यही चीज हमने अपने टेलीग्राम चैनल पर भी कंफर्म की थी bank Nifty को लेके। तो निफ्टी में जो ट्रेंड है ये भी कंफर्मेशन था, bank Nifty का जो ट्रेंड है ये भी अच्छा खासा कंफर्म हो गया था। अब कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए क्या, कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज याद रखनी है कि निफ्टी अगर इस जोन में, जो मैंने अभी यहाँ ड्रॉ किया है, निफ्टी अगर इस जोन में खुलता है तो निफ्टी इस जोन में खुलने के बाद 14,650 ये इसके लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन बनेगा। यहां से निफ्टी बाउंस बैक करेगा। अगर फ्लैट खुलता है तो निफ्टी शायद थोड़ा यहां से जाए और डेफिनेटली निफ्टी बाउंस करेगा। निफ्टी बाउंस करने के बाद 14,800, 14,800, थोड़ा हैंडराइटिंग खराब हो रही है, कोई दिक्कत नहीं है, कंसेप्ट हमें क्लियर करना है। 14,800 और 14,900, फोर्टीन नाइन हंड्रेड, ये दो लेवल तक निफ्टी कल यहाँ से बाउंस कर सकता है अगर यहाँ पर एक अच्छा खासा सपोर्ट मिलेगा। और ये जो इतने दिन से कंटिन्यूस गिरावट चली आ रही है, अगर ये कवरिंग के लिए आएंगे तो डेफिनेटली आपको इतना बाउंस बैक नजर आ सकता है। हो सकता है कि निफ्टी कल थोड़ा सा गैप डाउन खुले, गैप डाउन अगर खुल गया निफ्टी तो फिर डेफिनेटली यहां से आपको अप ट्रेंड मिलेगा ही मिलेगा। फॉर एग्जांपल निफ्टी अगर इस लेवल के आसपास खुल गया तो यहां से निफ्टी डेफिनेटली ऊपर ही जाएगा, नीचे जाने के निफ्टी के पास स्कोप नहीं है। ओके, तो गैप डाउन हमने डिस्कस कर लिया है, फ्लैट डिस्कस कर लिया है। अगर निफ्टी 14800 के लेवल के आसपास खुलता है तो फिर निफ्टी में थोड़ा सा देखने लायक रहेगा कि दिन भर का सेशन किस तरह जाता है, क्योंकि ऑलरेडी 100 पॉइंट्स गैप अप हो जाएगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा देखना पड़ेगा, फिर प्राइस एक्शन फॉर्म होना चाहिए और फिर उसके हिसाब से निफ्टी का मूवमेंट होगा। तो ये था निफ्टी में एनालिसिस। अब चलते हैं bank nifty की तरफ। BankNifty, BankNifty में देखते हैं फटाफट कि bank nifty में किस तरह। देखिए bank nifty में भी हमने जो डिस्कस किया था एग्जैक्टली उसी तरह से बिहेवियर हुआ है। Bank Nifty थोड़ा ज्यादा लीड कर रहा था कमजोरी में एज कंपेयर टू निफ्टी। हमने कल के वीडियो में डिस्कस किया था कि ये एक इनसाइड कैंडल फॉर्म हुई है, देखिए ये वाली इनसाइड कैंडल फॉर्म हुई है, और हमने कहा था कि ये इनसाइड कैंडल का जिस तरफ भी ब्रेकआउट आएगा, चाहे ऊपर चाहे नीचे, उस तरफ हम लोग bank nifty का डाउनफॉल देख सकते हैं। यही चीज एग्जैक्टली हमने अपने टेलीग्राम चैनल पर भी कही थी, मैं आपको दिखा सकता हूँ टेलीग्राम चैनल पे। ये देखिए हम लोगों ने क्लियरली यहाँ पर मेंशन किया था कि आज एक इनसाइड कैंडल बनी हुई है, कल पूरे दिन की इनसाइड कैंडल बनी थी और आज फर्स्ट 15 मिनट्स में एक इनसाइड कैंडल बन गई थी, जहां पर एक चीज समझ में आ रही थी कि निफ्टी ऊपर, bank nifty ऊपर की तरफ जाने में बड़ी दिक्कत कर रहा है और इसमें ऊपर की तरफ नहीं हो पा रहा है कुछ भी। देखिए हमने इनिशियली ही एकदम लेवल्स को आइडेंटिफाई कर लिया था, नीचे का जो लेवल था हमने यहाँ पर सपोर्ट बनाकर रख लिया था और उसके बाद इनसाइड कैंडल ये क्लियरली हमने अपडेट किया था कि जिस साइड भी आपको निफ्टी bank nifty ब्रेकडाउन देगा, अगर ऊपर की तरफ 35,000 क्रॉस करेगा तो ही पैंतीस एक सौ बीस, पैंतीस दो सौ और पैंतीस तीन सौ सत्तर जाएगा। थर्टी फाइव वन हंड्रेड इसने एक बार टच किया, उसके बाद थर्टी फोर सिक्स हंड्रेड अगर ये ब्रेक करता है तो thirty four five hundred, thirty four four hundred, ये हमने लेवल्स वहां पर क्लियरली आइडेंटिफाई किए थे। देखिए नौ बज के सैंतालीस मिनट पर नाइन फोर्टी सेवन को हमने ये बताया था कि इस तरह का मूवमेंट एक्सपेक्टेड है और उसके बाद देखिए धीरे धीरे करके जिस तरह से हमने एनालिसिस किया था उस तरह होने लगा है। हम लोग रेगुलर टाइम इंटरवल पर यहाँ पर अपडेट करते रहते हैं। यहाँ पर देखिए एक शूटिंग स्टार कैंडल बनी थी, शूटिंग स्टार कैंडल 5 मिनट्स के चार्ट पर निफ्टी बैंक में, यहाँ हमने कहा था कि कॉशियस हो जाइए, यहाँ से निफ्टी गिर, bank nifty गिर सकता है और ये कंटिन्यूअसली bank nifty यहाँ से गिर रहा था। ये देखिए ग्यारह बज के छत्तीस मिनट पर shooting star candle forming in bank Nifty on 5 minutes chart. देखिए क्लियरली हम लोग इसको आइडेंटिफाई कर लिए थे बहुत पहले ही और समझ गया था कि आज इसमें कुछ बड़ा हो सकता है नीचे की तरफ। तो ठीक है, जो हो गया वो हो गया, छोड़ दीजिए, जो बीत गया वो बात गई। अभी कंसंट्रेट करते हैं आगे की तरफ। आगे की तरफ क्या है कि देखिए ये सपोर्ट तो ब्रेक कर दिया है, सपोर्ट ब्रेक करने के बाद bank nifty नीचे आ गया है। तो bank nifty में जैसे निफ्टी में डेटा फॉर्म कर रहा है कि ये अच्छे सपोर्ट के पास है, bank nifty में अनफॉर्चुनेटली वो डेटा नहीं है। अब bank nifty में बस एक ही चीज है, वो है कि 34,000 का राउंड फिगर का एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट। ये अगर साइकोलॉजिकल सपोर्ट कल वो होल्ड कर जाता है, और जैसे कि मैंने कहा कि बाकी सब जगह भी गिरावट हुई है, काफी अच्छी गिरावट हुई है, bank nifty में करीब करीब 36,700, 36,700 से गिरावट चालू हुई है और वो करीब करीब अभी 34,200 तक आ गई है। तो कितने पॉइंट्स की रैली आ गई है? करीब करीब ढाई हजार पॉइंट्स की रैली, करेक्ट? ढाई हजार पॉइंट्स की रैली आ चुकी है। ढाई हजार पॉइंट्स की रैली के बाद डेफिनेटली यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग करने आएंगे सेलर्स। तो हो सकता है कि thirty four thousand, thirty four thousand एक राउंड फिगर है, यहाँ पर एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट भी बनेगा। यहाँ पर अगर, अ, निफ-, bank nifty को बाउंस करना है तो this is the exact place to bounce back. यहां से अगर Nifty bounce, BankNifty bounce करेगा तो कितना जाएगा? bank nifty बाउंस करने के बाद कितना जाएगा, थोड़ा इसको हम लोग बड़ा कर लेते हैं, समझने में आसानी होगी। बाउंस करने के बाद सबसे क्रूशियल लेवल जो होगा वो होगा thirty four eight hundred. Thirty four eight hundred ये एक बहुत क्रूशियल लेवल होगा। ऊपर की तरफ हो सकता है कि bank nifty के यहाँ आसपास खुले 34,000 तक आए और फिर एक ऊपर का अटेम्प्ट ले, और यहाँ पर 34,800 है ना, ये इंपॉर्टेंट है। अगर ये इस तरह का पैटर्न फॉर्म करके ब्रेक करेगा तो डेफिनेटली फिर ये पैंतीस दो सौ तो जाएगा, पैंतीस दो सौ, thirty five thousand two hundred तक डेफिनेटली जाएगा। अगर, अगर ये यहाँ पर खुल के यहीं तक आता है और फिर ऐसे होकर नीचे आता है तो ये 34,000 के आसपास कहीं क्लोजिंग देगा। तो देखिए आपको समझना है ये भी कि अगर ये फ्लैट खुलता है, फ्लैट करके ऊपर जाता है तो 34,800, 34,800 ये इसके लिए ऊपर की तरफ एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। और यहां से अगर ये इसको ब्रेक करता है, वॉल्यूम प्राइस एक्शन आता है, वॉल्यूम अच्छा जनरेट होता है, तो 35,200, 35,200 ये इसके लिए एक अच्छा खासा लेवल रहेगा ऊपर की तरफ। अगर ये गैप डाउन खुलता है, अगर ये गैप डाउन खुलता है तो गैप डाउन में कहाँ खुलेगा? अगर ये इस लेवल के आसपास खुलता है 34,000 के आसपास, अगर 34,000 के आसपास खुलता है तो डेफिनेटली इसमें भी स्कोप बनेगा ऊपर जाने का। लेकिन फिर 34,800 will be a crucial resistance for Bank Nifty, और अगर इस रेजिस्टेंस को ये वॉल्यूम के साथ पार करता है तो 35,200 ये हमारा ऊपर का टारगेट रहेगा। लेकिन कल आप शॉर्ट के लिए ब्लाइंडली मत जाइए, आप सोचेंगे मार्केट में गिरावट हो रही है चलो शॉर्ट किया जाए, तो शॉर्ट मत कीजिए, आ, क्योंकि नीचे की तो ज़्यादा स्कोप है नहीं। bank nifty में हार्डली 200 पॉइंट्स का स्कोप बचा हुआ है इन bank nifty, और निफ्टी में कहूंगा हार्डली आपको 60 पॉइंट्स का स्कोप बचा हुआ है इन निफ्टी। तो शॉर्ट के लिए अभी जगह अच्छी नहीं है। शॉर्ट अगर करना ही था तो आज शॉर्ट करना था, बढ़िया आपका प्रॉफिट होता। हमने काफी अच्छा खासा आज प्रॉफिट कमाया है निफ्टी BankNifty के ट्रेड्स में, बहुत ही बेहतरीन प्रॉफिट हुआ है। और देखिए जब आपका सेटअप के हिसाब से, आपके एनालिसिस के हिसाब से अगर मार्केट बिहेव कर रहा है ना, तो आप फिर ट्रेड जब करते हो तो बड़े क्वांटिटी में ट्रेड करते हो। आज मैंने बहुत बड़े बड़े क्वांटिटी में ट्रेड किया है, जो मैंने पुट बाय किए हैं वो आज मैंने बहुत बड़े क्वांटिटी में बाय किए थे, जस्ट टू मेक श्योर कि अब हाँ जो भी हमारा सेटअप था, सेटअप हमारा जिस हिसाब से ब्रेक हुआ BankNifty में, अगर अब मैं आपको फाइव मिनट्स का चार्ट दिखाऊं तो फाइव मिनट्स के चार्ट में देखिए जैसे ही हमारा ये वाला लेवल ब्रेक हुआ है, जैसे ही हमारा ये वाला लेवल ब्रेक हुआ है, उसके बाद देखिए किस तरह की कैंडल्स फॉर्म हुई है। अगर मैं यहाँ पर एक ये बनाता हूँ, देखिए इस तरह जैसे ही ये वाला लेवल ब्रेक हुआ है, यहाँ पर सबसे ज्यादा मैंने आज बड़े क्वांटिटी में आज यहाँ पर BankNifty के पुट्स बाय किए थे। और देखिए कितने फास्ट मूवमेंट आई है ये, इतनी फास्ट मूवमेंट देखिए आप, अगर आप ऑप्शन बायर हो तो आपको इस तरह की फास्ट मूवमेंट चाहिए, तभी आप अच्छा खासा पैसा बना सकते हो। तो एनालिसिस अगर आपका अच्छा होगा, सेटअप आपका अच्छा होगा, तो आप डेफिनेटली एक बड़ी क्वांटिटी से ट्रेड कर सकते हो। लेकिन अगर आपका सेटअप बराबर नहीं है, आप एनालिसिस नहीं कर पा रहे हो, आपका आ, मैं कहूंगा कि आ, आपके हार्ट बीट्स बढ़ रहे हैं अगर ट्रेड लेने में, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं आप कॉन्फिडेंट नहीं हो, आप श्योर नहीं हो। तो सबसे पहले एनालिसिस कीजिए, समझिए मार्केट को, मार्केट कहीं भागा नहीं जा रहा है। एक महीना, दो महीना, छह महीना, साल भर प्रैक्टिस कीजिए, बहुत छोटे अमाउंट डालकर डीमैट अकाउंट में प्रैक्टिस करना स्टार्ट कीजिए, उसके बाद आप ट्रेड करना स्टार्ट कीजिए। अगर आपको हमारे साथ Telegram Channel में नहीं जुड़े अभी तक तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी है, वहां पर क्लिक करके Telegram Channel से जुड़ सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट है, वहां पर हम लोग फ्री ऑफ कॉस्ट आपको एडवाइस प्रोवाइड करते हैं, आप सीख सकते हैं वहां ज्वाइन करके। कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं है कि जो हम ट्रेड बताए वही आपको लेना है, आप सीख सकते हैं, समझ सकते हैं। हर जगह ज्ञान बट रहा है, जितना आपको चाहिए उतना आप बटोर लीजिए। अगर आपको हमारे साथ प्रीमियम ग्रुप में जुड़ना है, जहां पर हम लोग ट्रेड्स बताते हैं और ज्यादा ट्रेड्स बताते हैं, हम लोग वहां पर एकदम जो अच्छे खासे एग्जीक्यूट करके रिटर्न देते हैं, तो नीचे दिए हुए लिंक पर आप क्लिक करके ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं और आप, आप हमारे साथ प्रीमियम ग्रुप में जुड़ जाएंगे। तो ये था निफ्टी एंड BankNifty का एनालिसिस। कल एक्सपायरी है तो थोड़ा संभल के ट्रेड कीजिए और स्टॉप लॉसेस को मेंटेन कीजिए, नीचे की तरफ गैप डाउन नहीं है तो शॉर्ट करने से पहले एक दो तीन बार सोच जरूर लीजिए। Okay friends, thanks for watching the video, keep learning, keep investing and keep earning.